नरेंद्र मोदी की जिस गारंटी ने बीजेपी को जीप की हैट्रिक दी है उस गारंटी को पूरा करने वाले चेहरे अभी पर्दे के पीछे हैं कौन बने का मुख्यमंत्री 36 गड़, मध्रपनेश और राजिस्थान में ये एक सवाल भर नहीं क्योंकि सवाल की जवाब से तीन राज्यों का चेहरा ही नहीं तैह होना इससे 2024 के डबल इंजन की पट्री भी बिचाई जानी है आल में हुए विदान्थभा चुनावों के परणावों की आज भी बहुत चर्चा हो रही है इन चुनाव नतीजों ने ये साप कर दिया है कि मोधी की गारंटी में ही दम है मैं सभी मतदाताओं का अभारी हूँ जिन्होंने मोधी की गारंटी पर इतना भरोसा किया तीन राजों में मुख्यो मंतरी कौन का फैसला मोधी की गारंटी के मताबिक हिद्दाय होगा लेकिन नरेंदर मोधी की बीजेपी के सामने तीनों ही राजों में विकल्प कई है लहाज़ विकल्पों के बीच कोई एक चुनाव इतना आसान भी नहीं मुक्यमंतरी के चहरे का ये चुनाव इसलिए भी आसान नहीं क्योंकि मोदी के दोर में मुक्यमंतरी की रेस में चल रहे पीजे पीनेताओं के दाओं भी बहुत सोचे समझे हुए हैं मसलन 18 साल से मुक्यमंतरी शिवराज सिंग चोहान चुनाव नतीजों की बात से लगातार चौका रहे हैं सिगनल उनका ऐसा है कि एमपी भी फील करें और दिल्ली भी मुक्यमंतरी आवास में शिवराज सिंग चोहान के साथ बैठी ये समीना भी है समीना ने इस चुनाओं में ब्यजेपी को वोट किया इस बात की जानकारी उनके देवर जावेद को पता लगी तो जावेद समीना से मारपीट कर बैठा ये खबर मेडिया में आई तो शिवराज ने समीना से मुलाकात कर लाहली बेनावाला अपना कार्ट चल दिया करी मेरे साथ को बोले किस तरह प्रेंब ने मिल आंए मेरे Κहर रहा हो ने क्या अब कैशाज में न किस तरह से संब्धा माढरिया किस तरह से शॉना है क्या बहूना रहा है किस थरह किस तरह से बात था तुक्तरbell $ इससे पहले शिवराज ने 6 दिसंबर को कमलात की गड़ चिनवाड़ा, 7 दिसंबर को शोपुर और 8 दिसंबर को दिगवजय सिंग की गड़ रागो गड़ का दौरा किया था इन जगाहों पर बीजेपी का परफॉमेंस अच्छा नहीं है लेहाजा शिवराज ने वहाँ से 2024 कमिशन यानि मद्यप्रदेश की सभी 29 लोग सभा सीट जीतने का भ्यान शुरू कर दिया इच्छा है और उसके लिए हम सब मिलके दीजान एक करेंगे जैसे विधान सभा के चुराओं में ये सुन लैना मैं जैन की सांस नहीं लूँगा आप बताओ फिर से मोदी जी को पुर्धान मंत्री बनाना है फिर से मोदी जी को पुर्धान मंत्री बनाना है शिवराज शायद उस फॉर्मूले पर चल रहे हैं कि मुख्यवंत्री वही बनेगा जो 2024 जिताएगा लेकिन मोदी के दौर में सीम की पोस्ट की क्वालिफिकेशन के कई मापदंड है इसलिए शिवराज को अपकी बार टक्कर देने के लिए और भी चेहरे मैदान में है अपने अपने क्षेत्र में पहुँच चुके हैं एक दरजन नाम चल रहे हैं भी लाडली बहना चिंदवाड़ा में च्छतीसगड़ में थी क्या और च्छतीसगड़ की विक्टरी तो बहुत बड़ी विक्टरी है मद्यप्रदेश का अगला मुख्यमंत्री कौन होगा इस पर संशय अभी भी बरकरार है सुमवार को शाम को चार बजे बीजेपी विधायक दल की बैठक बुलाई गई है जिसके बाद सारे संशय के बादल छट जाएंगे शिवरा सिंग चौहान प्रलाद सिंग पटेल के लाश विजय वरगिया नरिन सिंग तोमर समेथ तमाम दिगज सीम पत की रेस में हैं लेकिन सूतर बताते हैं कि हाई कमान का फैसला जरूर चौका सकता है सीम कौन के फैसले पर जितना मद्रप्रदेश में सस्पेंस है बाबा बालकनात ने तो बकाइदा बयान ज़ारी करके कहा कि ये मुख्यमंत्री पत को लेकर उनकी कोई दाविदारी नहीं बालकनात ने टुटर पर अपने बयान में कहा पार्टी और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नितरत में बाबा बालकनाथ ने दो दिनों पहले खुद को लेकर पूचे गए पत्रकारों के सवाल पर दोर तक लगा दी थी जब कि उसी दिन केंद्धिये ग्रह मंतर अमिर्शा से उनकी मुलाकात हुई थी आप रिजाइन करेंगे आज पाज रिजाइन करेंगे अजन्पी दो बार मुख्यो मंतरी ड़ैचोकी वसुंधरा राज सिन्दिया ने भी दिल्ली में बीजेपी अध्याष जेपी णड्ला से लम्भी मुलाकात की मलाकात के बाद उन्होंने मुस्कुराता चेहरा है जरूर दिखाया लेकिन ना कोई बात की और ना ही कोई संकीत दिया राजस्तान में भी मुख्यमंट्री पत के दावेदारों की लंबी सुची है वसुंद्रा के रहते राजिस्तान में बीजेपी के नया देता बनने की दोड़ में गजेंदर सिंग शीखावाद, ओमातुर, अशुनी वैशनक, दिया कुमारी, सीपी जोशी के लावा किरोडी लाल मीला के नाम चार्चाओं में हैं लेकिन महर किसके नाम पर लगेगी इसकी गारंटी नहीं है। एस बीजेपी से सत्ता गवा चुके अशोग गैलोत ने मुख्यो मंत्री के चुनाओं में हो रही देरी के बहाने हार की अपनी बडास जग जाहिर कर दी। वेसे बीजेपी के नेता मुख्यो मंत्री कौन का जवाब भले ना दे पा रहे हो लेकिन अशोग गैलोत के इन सवालों का जवाब उनके पास जरूर है। इस बीजेपी का कोई निता मुख्यो मंत्री पतपर पसंद ना पसंदो का जिक्र तक नहीं करना चाहता मुख्यमंत्री का प्रदेश संग्ठन को चुपी साधे रहने के फर्मान जारी किये हुकम की अक्सर से पालना करना संस्कृति और संसकार की बात करने वाली बीजेपी के लिए जरूरी भी है लाजमी है इसलिए बीजेपी का प्रदेश संग्ठन पूरी तरीके से खामोश है मुख्यमंत्री का चेहरा तै होना 36 गड़ में भी बाकी है जहां चुनाव के पहले शायद ही किसी ने बीजेपी के इतनी वड़ी जीत की भविश्वानी की हो 36 गड़ में रबन सिंग तीन बार मुख्यमंत्री रह चुके है चुनाव प्रचार के आखरी दोर में वो राजमें बीजेपी के फ्रंट लीडर बन कर फिर नजर जरूर आए लेकिन रबन सिंग बार बार यही कहते सुने जा रहे है कि मुख्यमंत्री पात को लेकर उनका कोई आग रह नहीं ये बात और है कि उन्होंने अधिकारिये कोई अल्टिमेटब दे दिया है कि किसी फाइल पर बैक जेट साइन करने की शिकायत ना मिले प्रसासनी छेत्र से जानकारियां छन के आ रही थी और वो चिंदा जनक है प्रदेश के लिए कि तीन तारीक के डेट में कुछ विद्दी विशे को लेकर और कुछ अन्य विशे को लेकर फाइलेंट बैक डेट में